वक्फ एक्ट उन्नीस सौ पंचानवे के कई प्रावधानों को याचिकाकर्ता Ashwani Upadhyaya ने Supreme Court में चुनौती दी थी और ये कहा था कि ये ऐसे प्रावधान हैं जिन्हें तुरंत असंवैधानिक करार दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये वक्फ बोर्ड को असीमित शक्ति देते हैं और दूसरे धर्मों के साथ भेदभाव करते हैं। हालांकि Supreme Court ने मामले को सुनने से मना कर दिया, ये कहते हुए कि याचिकाकर्ता व्यक्तिगत रूप से इस मामले में प्रभावित नहीं है। क्या मांग थी Ashwani Upadhyaya की और आगे अब ये क्या करेंगे, ये सब कुछ इनसे ही जानते हैं। अश्विनी जी, क्या कहना चाह रहे थे आप कोर्ट में? एक वक्फ एक्ट है, संसद ने बनाया है, आपको क्यों लगा कि इसको चुनौती देना चाहिए?
देखिए, पहली बात तो वक्फ के नाम से भारत के संविधान में कहीं एक शब्द नहीं है। भारत के संविधान के शेड्यूल सेवन के लिस्ट थ्री में ट्रस्ट ट्रस्टीज वर्ड यूज़ किया गया है, रिलीजियस एंडाउमेंट वर्ड यूज़ किया गया है, चैरिटेबल ट्रस्ट वर्ड यूज़ किया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी कानून पार्लियामेंट बनाएगा ट्रस्ट के लिए, ट्रस्टीज़ के लिए, दान के लिए, धार्मिक ज़मीन के लिए, मंदिर मस्जिद की ज़मीन के लिए, वो रिलीजन न्यूट्रल होगा और सबके लिए एक होगा। लेकिन केंद्र सरकार ने क्या किया, एक कानून बना दिया उन्नीस सौ पंचानवे में वक्फ एक्ट, और ये प्योरली मुस्लिम्स के लिए बना दिया। तो पहली बात तो ये, चूंकि संविधान में कहीं जिक्र नहीं है वक्फ का, इसलिए वक्फ एक्ट नहीं बन सकता था। दूसरा, हमने ये कहा है कि आप वक्फ बोर्ड बनेगा, वक्फ बोर्ड में कौन-कौन है, एक मुस्लिम एमएलए, एक मुस्लिम एमपी, एक मुस्लिम एडवोकेट, एक मुस्लिम आईएएस ऑफिसर, एक मुस्लिम स्कॉलर और एक मुस्लिम टाउन प्लानर और एक मुतवल्ली, ये वक्फ बोर्ड में होंगे। वक्फ बोर्ड का पूरा का पूरा जो खर्चा आएगा वो जनता के टैक्स के पैसे से जाएगा। भारत के किसी भी मज़ार, दरगाह और मस्जिद से एक रुपये सरकार नहीं लेती है, लेकिन वक्फ बोर्ड का जो पैसा है, इसका वेतन भत्ता है, इसके ऊपर जितना करोड़ों रुपए खर्च होगा वो सारा का सारा जनता के टैक्स के पैसे से आएगा। तो ये संविधान के आर्टिकल 27 का उल्लंघन है। दूसरा, हमने ये कहा कि ये जो विशेष सुविधा दे दी गई है मुस्लिम्स को कि अगर आपके ज़मीन का कोई मुकदमा होगा, धार्मिक ज़मीन का मामला, कोई जहाँ पे गिफ्ट हुआ है, मज़ार का मामला, दरगाह का मामला, मस्जिद का मामला, तो कोर्ट में नहीं चलेगा, वो चलेगा ट्राइब्यूनल में। लेकिन ऐसी व्यवस्था न क्रिश्चियन के लिए है, न जैन के लिए है, न बौद्ध के लिए है, न सिख के लिए है, न हिंदू के लिए है। अगर एक बार सारे माइनॉरिटीज़ के लिए एक अलग से ट्रिब्यूनल होता फिर भी बात समझ में आती है। तो सारे माइनॉरिटीज़ को भी नहीं है, केवल माइनॉरिटीज़ में भी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को। इसलिए हमने कहा ये आर्टिकल 29-30 का उल्लंघन है। अगर आपने ये कानून बनाया कि हम ठीक है भाई हम धार्मिक हित सुरक्षित करना चाहते हैं, तो धार्मिक हित सुरक्षित केवल एक समुदाय का थोड़ी किया जाता है, वो सबका किया जाता है।
हमारे सिविल प्रोसीजर कोड में जितने भी इस तरीके के जो टाइटल सूट के मुकदमे हैं, ज़मीन के मुकदमे हैं, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च, मज़ार, दरगाह, ये सारे के सारे मुकदमे सिविल प्रोसीजर कोड के अंतर्गत सिविल सूट दाखिल होता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दाखिल होता है। लेकिन अब क्या हुआ, सबका मामला तो जाएगा सिविल कोर्ट में, लेकिन अगर वो विवाद मुस्लिम्स का है तो वो सिविल कोर्ट में नहीं जाएगा, वो सीधे सीधे ट्रिब्यूनल में जाएगा। ट्रिब्यूनल हर जिले में नहीं है, यूपी में केवल एक ट्रिब्यूनल है और वो भी उत्तर प्रदेश में। कहने का मतलब मेरठ में अगर कोई मुकदमा हो गया ज़मीन का, धार्मिक मामले मतलब मंदिर मस्जिद जहाँ दो मुस्लिमों और हिंदू के झगड़ा हुआ, तो मेरठ वाला लखनऊ जाएगा, गोरखपुर वाला लखनऊ जाएगा, चंदौली वाला वहाँ जाएगा, लखनऊ जाएगा, आपके झांसी वाला लखनऊ जाएगा, जबकि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में
एक, एक, एक सेकंड, आपने ये कहा कि हिंदू और मुस्लिम के बीच वक्फ की किसी संपत्ति को लेकर या जिस संपत्ति को वक्फ घोषित किया गया है उसको लेकर विवाद हो गया, तो क्या वक्फ एक्ट जो है उन्नीस सौ पंचानवे का, क्योंकि वक्फ सामान्य रूप से होता है कि अगर किसी धार्मिक मुस्लिम व्यक्ति ने कुछ गिफ्ट दे दिया धार्मिक कार्य के लिए कि अब ये धर्मार्थ कार्य में मुस्लिम धर्म से जुड़े किसी कार्य में इस्तेमाल होगा और वो वक्फ हो जाता है।
हाँ।
आप ये कह रहे हैं कि वक्फ एक्ट उन्नीस सौ पंचानवे जो है ये वक्फ बोर्ड को शक्ति देता है कि किसी हिंदू या ईसाई या सिख की भी संपत्ति पर वो दावा करके उसको वक्फ दिखा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये वक्फ एक्ट 1995 ने वक्फ बोर्ड को असीमित शक्तियाँ दे दिया है। और वक्फ बोर्ड में कौन है? मुस्लिम एमएलए, मुस्लिम एमपी, मुस्लिम town town planner, Muslim advocate, Muslim आ, क्या बोलते हैं स्कॉलर और मुतवल्ली। यानी वक्फ बोर्ड में सारे के सारे मुस्लिम हैं। और इनको शक्ति क्या मिली हुई है कि किसी भी जमीन पे जाके अगर उंगली रख दें, ये जमीन हमारी वक्फ ही है, ये दान की है, तो अब आप कोर्ट नहीं जाओगे। अब आप अपने बगल के, मान लीजिए जौनपुर में कोई वक्फ बोर्ड कहता कि ये ज़मीन हमारी वक्फ ही है, तो वो बेचारा जौनपुर की कोर्ट में नहीं जाएगा, उसको मजबूरी में लखनऊ आना पड़ेगा। तो एक तो असीमित शक्तियां दे दिया, दूसरा कोर्ट का दरवाज़ा बंद कर दिया, और कोर्ट का दरवाज़ा केवल मुस्लिम्स के लिए खुला, मतलब मुस्लिम के लिए ट्रिब्यूनल बना दिया और सबको मजबूर कर दिया कि सब लोग ट्रिब्यूनल में आओ। और किस किस बोर्ड के सामने आओ, ट्रिब्यूनल में आओ, जहां मेजॉरिटी मुस्लिम्स हैं। तो पूरा का पूरा बोर्ड का कंपोजिशन मुस्लिम्स का। जमीन हिंदू की जाए, जैन की जाए, बौद्ध की जाए, सिख की जाए या क्रिश्चियंस की जाए, पारसी की जाए, यहूदी की जाए, जिसकी भी जाए, अगर उसकी ज़मीन पे बोर्ड ने उंगली रख दिया, वक्फ बोर्ड ने, जिसके सारे सदस्य मुस्लिम हैं, तो उनकी मजबूरी है कि आप ट्रिब्यूनल में आओ, जो यूपी में एक है, मध्य प्रदेश में एक है।
ठीक है, मैं ये मामला आ, सुन रहा था जब कोर्ट में चल रहा था। आपने एक मांग की कि Supreme Court ये निर्देश दे केंद्र सरकार को कि सभी धर्मों से जुड़े जो ट्रस्ट हैं, धार्मिक ट्रस्ट, उनके लिए एक समान कानून बनाए। कोर्ट ने कहा हम संसद को आदेश नहीं दे सकते, मैंडमस नहीं जारी कर सकते कि आपको ये कानून बनाना है। तो कोर्ट ने तो अपनी जगह पर सही कहा।
नहीं, कोर्ट ने, मैं सहमत नहीं हूं। ट्रिपल तलाक के मामले में कोर्ट ने कहा था आप कानून बनाओ।
किसानों का जो मुद्दा हुआ था फार्मर एक्ट में, उसमें कोई किसान नहीं आया था, फिर भी कोर्ट ने उसको स्टे किया था। ऐसे कई एग्जाम्पल हैं जहां कोर्ट ने, Supreme Court ने बोला हुआ है कि आप इस विषय पे कानून बनाओ। तो ये हमारा जो केस था, ये फिट केस था Supreme Court के सुनने के लिए। अल्टीमेटली ये Supreme Court ही आएगा। अभी तो आज Supreme Court ने कहा कि ठीक है आप हाई कोर्ट जाओ, मैं हाई कोर्ट जा रहा हूं, मैं दिल्ली हाई कोर्ट जाऊंगा। ये भी हो सकता है मेरे दिल्ली हाई कोर्ट फाइल होने के बाद कल को कोई मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में मैटर आ गया, कल को कोई गुवाहाटी में हाई कोर्ट में मैटर आ गया। तो जैसे ये दो तीन मैटर हो जाएंगे अलग अलग हाई कोर्ट्स में, फिर सबको ट्रांसफर फिर Supreme Court ही आना है। इसका फाइनल डिसीजन Supreme Court को ही करना है। मैटर पूरे नेशनल स्टेटस का है, पूरे राष्ट्रव्यापी इसका प्रभाव पड़ना है, तो फैसला Supreme Court को ही करना है। आज भले उन्होंने कह दिया कि आप हाई कोर्ट जाओ, तो मैं हाई कोर्ट चला जाऊंगा, मैं तो आज शाम को या कल हाई कोर्ट जाऊंगा।
ये कह रहे हैं कि लंबा हो गया रास्ता अब आपके लिए, अगर Supreme Court सीधे सुन लेता तो शायद अच्छा होता।
बिल्कुल Supreme Court सीधे सुन लेता तो शायद मेरा, मेरा जो परिश्रम है, जो मेरी मेहनत है, वो थोड़ी बच जाती है। अब मैं हाई कोर्ट जाऊंगा, साल दो साल वहाँ मैटर चलेगा, वहाँ बहस होगी, इस बीच में अगर कहीं ट्रांसफर और भी मैटर आ गए तो स्वाभाविक सी बात मैं फिर से Supreme Court आऊँगा, आना वापस Supreme Court ही है।
अच्छा अश्विनी जी, एक बात मैं आखिरी ज़रूर समझना चाहूँगा, क्योंकि जितने भी लोग सुन रहे होंगे आपको इस इंटरव्यू में, उनके मन में सवाल उठेगा कि वक्फ का प्रावधान तो इस्लामिक लॉ में है, शुरू से है, और राजा महाराजाओं, नवाबों, शहंशाहों के ज़माने से है कि कोई धार्मिक संपत्ति है तो उसको वक्फ की संपत्ति घोषित कर दिया जाता है। अंग्रेज़ों के ज़माने में भी अलग अलग वक्फ एक्ट बने। तो ये उन्नीस सौ पंचानवे के एक्ट से ही आपको क्या समस्या है? ये प्रावधान तो बहुत पहले से वक्फ का है।
देखिए, पहले जो वक्फ एक्ट था वो सिया और सुन्नी के बीच के झगड़े को डिसाइड करता था। सिया, सुन्नी, अहमदिया, जो इनके बरेली और भी जो इतने इन, इनके मुस्लिम्स के जो सेक्ट्स हैं, उनके जो अंदर के कम्युनिटी हैं, उसके मैटर को डिसाइड करता था। ये उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार उस समय की सरकार ने इसमें यह प्रोविजन डाल कर दिया कि नहीं, अब हिंदू मुस्लिम का झगड़ा भी ट्रिब्यूनल में जाएगा, सिख मुस्लिम का झगड़ा, मतलब मुस्लिम का किसी से भी झगड़ा होगा तो वो कोर्ट में नहीं चलेगा, कोर्ट के दरवाजे, कोर्ट दरवाजा बंद हो गया, अब सबको उस ट्रिब्यूनल में आना पड़ेगा, उस बोर्ड के सामने आना पड़ेगा जिस बोर्ड में सारे मुस्लिम्स हैं, जिसमें एक भी हिंदू नहीं है। हमें उस बोर्ड के सामने ये कहना पड़ेगा ये जमीन हमारी है, जिस बोर्ड में कोई हिंदू है ही नहीं है। सारे MLA, MP, town planner, advocate, IAS officer सारे के सारे मुस्लिम हैं।
तो Ashwani Upadhyaya ने हमें बहुत विस्तार से बताया कि क्या दिक्कत है इनको उन्नीस सौ पंचानवे का जो वक्फ एक्ट है उससे, और इनका कहना है कि ये दिक्कत सिर्फ इनकी नहीं है, सब लोगों की है, लेकिन लोग शायद इसे अभी समझते नहीं हैं। ये मसला लेकर ये Supreme Court में आए थे और Supreme Court ने सुनने से मना कर दिया। हालांकि इनको ये लिबर्टी ज़रूर दी, अनुमति ज़रूर दी कि आप चाहें तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं। तो अब ये हाई कोर्ट में जाएंगे, दिल्ली हाई कोर्ट में, लेकिन अंततोगत्वा आखिरकार इस मामले का निपटारा Supreme Court में ही हो सकता है, ये भी इन्होंने हमें बताया। बहरहाल ये अब दिल्ली हाई कोर्ट जाएंगे और दिल्ली हाई कोर्ट में जाकर अपनी बात को रखेंगे। Nipun Sehgal, ABP news, Delhi.